हलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर एट्यूब चैनल स्वागत है आप सभी का दोस्तों आज के वीडियो में एक बेहदी खास पौधे के बारे में बात करने वाले हैं वीडियो में जो पौधा आपको दिखाई दे रहे से बबूल के नाम से जानते हैं बहुत सारे लोगों से बार बरा के नाम से भी जानते हैं बबूल पेड का छाल और गम बहुत ही उपचार में उपयोगी है बबूल एक आउसदी पौधा है आए जानते हैं इसके कुछ आईरवेदिक फायदों के बारे में दोस्तों जिन लोगों को बाल गिरने की समस्या हैं उनके लिए यह बहुत एक कारगर उपा है कि इसकी पत्तियों को पेष्ट बना कर अपने सर पे लगाएं यह बालों को गिरने से रुकने में मदद करता है बबूल न केवल आपके दातों के बिकारों का इलाज करता है बलकि इसे मजबूती बनाता है आपने सभी दात के बिकारों को ठीक करने के लिए बबूल के पेड़ की ताजा च्छाल को चबा लेना चाहिए दोस्तों जिन लोगों को एकजीमा की समस्या होती है तो एकजीमा के उपचार में बभूल उपयोगी माना जाता है आप लगबग 25 ग्रम बभूल के पेड़ का छाल लें और आम के पेड़ का छाल इतना ही लें और इसे एक लिटर पानी में उबालें अब इसकी भाप लें और इसे प्रभावित हिस्से पर लगाएं के इलाज में बभूल के पत्यों को अपयोग किया जाता है यह आपके तवचा को पोसर देता है और इसे चमकदार बनाता है बारवर नाइट फाल के समस्या का उबचार बभूल के पेड़ के ताजे के फलो द्वारा किया जाता है बबूल का जो पेड होता है उसमें एंटी हिलिंग प्रापर्टी पाय जाती है जिससे आपके घाउं को जल्दी भरने में मदद मिलती है घाउं पर नेमी तरूप से बबूल के पाउडर छिड़के हैं ऐसा करने से घाउं जल्दी भर जाएंगे जब दोस्तों तवचा के बिकारों की बात आती है तो उसमें भी बबूल काफी प्रभावी माना जाता है बबूल जो है तवचा को साफ करने के लिए काफी ज़्यादा कारगर है इसके लिए आपको इसके पत्तियों को उबाल कर उसे इसनान करना चाहिए दस्त और आत के इलाज में भी बबूल काफी उपयोगी माना जाता है अब जानते हैं इसको हम कैसे उपयोग में ला सकते हैं तो दोस्तों आप बबूल की पत्तियों को उबाल कर इसका काढ़ा पी सकते हैं जिन लोगों को टांसिल की समस्या है उनमें इनको मदद में लगी दातों को ब्रस करने के लिए बबूल का पाउडर लें क्योंकि आपके दात, गम और अन्यमोकिक समस्याओं को मजबूत करने मदद करता है तो आज के वीडियो में से पेतना ही उम्मिद करते हैं इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी नहीं जानकारी दी है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो अपने दोस्तों परिवार के लोगों के साथ सेर करें